नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Begampura education में। तो दोस्तों, जैसे कि हम आधुनिक भारत का इतिहास पढ़ रहे थे, उसमें हम पढ़ रहे थे चैप्टर कि यूरोपीय कंपनियों का भारत में कैसे कैसे आगमन होता है। तो उसका part 3 आज हम लेके आ रहे हैं। तो आज हम यूरोपीय कंपनियों का आगमन से संबंधित जो भी बातें हैं हम ख़त्म कर लेंगे, क्योंकि पार्ट 1 पार्ट 2 हमने पहले से ही अपलोड कर दिया है अपने चैनल पर। और आप सभी से मेरा निवेदन है कि पहले पार्ट 1 पार्ट 2 ज़रूर देखें ताकि part 3 आपके लिए बहुत आसान शब्दों में समझ आ जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों क्या होता है, यूरोपिया में, यूरोप में जो पुनर्जागरण हो रहा है, सब बातें मैंने आपको बता दी थी कि वहाँ पर पूंजीवादी व्यवस्था आ चुकी है, लोगों के पास पैसा आ चुक-, चुका है, वो व्यापार करना चाहते हैं और अधिक जो है संपन्न बनना चाहते हैं। तो इसी से जो है फ्रांस का भी भारत की ओर आगमन श-, जो है होता है। तो क्या होता है दोस्तों, सबसे पहले कौन आते हैं, एक बार हम थोड़ा सा पीछे का जान लेते हैं। सबसे पहले आते हैं हमारे पुर्तगाली, ठीक है, पहले नंबर पे पुर्तगाली, और दूसरे नंबर पे आते हैं हमारे डच, और तीसरे नंबर पे आते हैं हमारे अंग्रेज यानी कि ब्रिटिशर्स, ठीक है, और चौथे नंबर पे आते हैं हमारे डैनिश, ठीक है, और पांचवें नंबर पे आते हैं हमारे फ्रांसीसी, जिनके बारे में आज हम पढ़ेंगे, ठीक है दोस्तों, फ्रांसीसी आते हैं। और छठे नंबर पे आते हैं हमारे स्वीडिश, ठीक है दोस्तों। ये बताने का मेरा मकसद है दोस्तों, अगर मैं इन सभी में से इम्पोर्टेंट की बात करूं कि हमारे लिए पढ़ना कौन से ज़्यादा महत्वपूर्ण है, तो एक है हमारे पुर्तगाली, अंग्रेज और फ्रांसीसी। ये तीन ऐसे हैं जिसमें से एग्जाम में क्वेश्चन 100% पूछे जाते हैं दोस्तों। जो डच है, अंग्रेज है, डेनिश है, इनका भारत में बहुत कम समय तक जो है, अ, शासन रहा है, बहुत कम स-, समय तक यहाँ पर रहे हैं, और ना ही से इन, इनके समय में बहुत ज़्यादा कुछ महत्वपूर्ण ऐतिहासिक घटनाएं नहीं होती हैं। तो इसलिए दोस्तों एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है आपके लिए कि सबसे पहले भारत में कौन आए, तो पुर्तगाली आए, तीसरे नंबर पे कौन आए, अंग्रेज आए, पांचवें नंबर पे फ्रांसीसी आए, सबसे अंत में कौन आए, स्वीड्स आए। तो ये एक क्रम है दोस्तों कंपनियों के भारत में आने का, तो आप इसको नोट कर लीजिएगा, एक दो बार पढ़ लीजिएगा, आपके लिए आसान हो जाएगा। तो दोस्तों इसमें जो पुर्तगाली हैं वो आते हैं हमारे 1498 में, ये मैंने आपको बताया था, और जाते कब है, 1961 में। तो इसी प्रकार जो हमारे फ्रांसीसी है दोस्तों, ये 1664 में भारत में आएंगे, जो हम पढ़ेंगे, और ये 1954 तक, ठीक है, 1954 तक भारत में बने रहे ये फ्रांसीसी और पुर्तगाली। इसलिए दोस्तों ये बहुत महत्वपूर्ण तथ्य है कि पुर्तगाली भारत में कब आए थे और गए थे कब थे। तो इसी तरह फ्रांसीसी 1664 में आते हैं और सोलह सौ उन्नीस सौ चौरानवे में भारत से जाते हैं पौंडीचेरी से, ठीक है दोस्तों। तो ये थी महत्वपूर्ण बातें, कुछ मैंने आपको बता दी हैं। तो चलिए दोस्तों हम शुरू करते हैं फ्रांसीसियों का भारत में आगमन कैसे होता है। तो दोस्तों क्या होता है, तब फ्रां-, अच्छा फ्रांस जो देश है ना दोस्तों, फ्रांस देश अभी तक भारत में व्यापार करने के लिए नहीं आया था 1664 से पहले। तो क्या होता है दोस्तों, जब फ्रांस में क्या होता है, हमारे भारत में सबसे पहले जब फ्रांस की बात चलती है भारत में आने की, तो भारत में किसका शासन था, भारत में था औरंगजेब का शासन, औरंगजेब का शासन था। और फ्रांस में किसका शासन था दोस्तों? फ्रांस में था हमारे लुई चौदहवां, लुई चौदहवां वहाँ के शासक थे, ठीक है। तो दोस्तों क्या होता है, जैसे कि फ्रांस में जो है जब लुई चौदहवें का शासन होता है, उनका मंत्री होता है, उसका नाम था मंत्री का कोलबर्ट। ये सारी गेम बनाता है कि यूरोपीय कंपनी का, ये फ्रांस कंपनी का सारा गठन गुठन ये मंत्री करता है। इसका नाम था हमारा कोलबर्ट। कोलबर्ट इस बंदे का नाम था। तो ये बंदा क्या करता है, तो दोस्तों जैसे कि हमारे भारत देश में एक प्रथा भी है गांव वगैरह में कि यहाँ पर ना पड़ोसियों को ज़्यादा देखा जाता है कि पड़ोसी के घर में क्या चल रहा है, पड़ोसी क्या कर रहा है, कौन घर में उसके आ रहा है, अगर वो अमीर बन जाता है क्यों बना, कैसे बना, ये सारी बातें आपके गाँव देहात वगैरह में ज़्यादातर होती रहती हैं, हम सभी को पता है। तो दोस्तों इसी प्रकार क्या होता है, यूरोप में जो हमारे ब्रिटिश हैं, पुर्तगाली है, डेनिश है, डच है, वो भारत में पहले आ चुके हैं, तो उनकी तरक्की हो रही है, बाहर से माल पत्ता लेके जा रहे हैं, वो कच्चा माल लेके जा रहे हैं, वहाँ पर नई नई चीज़ों की स्थापना हो रही है। तो दोस्तों जो हमारे फ्रांस है, फ्रांस का एक व्यक्ति है मंत्री कोलबर्ट, ये देखता है कि भाई अंग्रेज़ों को क्या यार, इन्होंने इनकी तो बहुत ज़्यादा तरक्की होगी ब्रिटिशर्स की, तो ये देखता है डच की भी बहुत ज़्यादा हो रही है। तो दोस्तों ये जानने का इच्छुक हो जाता है कि आखिर ऐसा हो क्या रहा है, अंग्रेज़ों को मतलब कहाँ से आ रहा है इतना सारा पैसा, धन संपत्ति, कच्चा माल वगैरह उच्च किस्म का, बड़ी बड़ी किस्म की यहाँ तो फैक्ट्रियाँ लग रही हैं। तो दोस्तों अपने कुछ मंत्री मंत्री होता है कोलबर्ट, या कुछ गुप्तचर वगैरह भेजता है, जासूस वगैरह भेजता है, तो ये पता करते हैं कि भाई जो ब्रिटेन है, डच है, पुर्तगाली है, ये अमीर क्यों बन रहे हैं। इनको पता लगता है कि ऐसे ऐसे यूरोप में, यूरोप से ये भारत में जाते, ये एशिया में जाते हैं, एशिया में एक भारत नाम की जगह है, वहाँ से ये माल वगैरह लेकर आते हैं सस्ती दामों पर, और यहाँ पे उच्च क्वालिटी का उसके मतलब बनाते हैं और यहाँ पर भारी दामों में बेचते हैं, इसलिए साधन संपन्न हो रही हैं। तो दोस्तों कोलबर्ट को जब ये बात पता चलती है तो वो अपने दिमाग में आइडिया लगाता है क्यों ना हम भी एक ऐसी कंपनी बनाए, हम भी साधन संपूर्ण बने, हमारे पास भी अच्छा पैसा आए, माल पत्ता है ना। तो दोस्तों ये मंत्री जी ये बात करते हैं लुई चौदहवां से, कौन, कोलबर्ट। कोलबर्ट बात करते हैं, कहते हैं देखो भी बात ऐसी है राजा जी, तो हम भी ऐसे ऐसे यूरोप जो है, यूरोप के अन्य देश जो हमारे पड़ोसी देश है ना, ब्रिटिशर्स वगैरह हो गए, ये भी बहुत धन संपत्ति लेके आ रहे हैं एशिया से, तो क्यों ना हम भी कुछ ऐसा ही करें, हम भी एक ऐसे ही समूह बनाएं, कंपनी बनाएं। तो दोस्तों राजा जी को क्या था, तो राजे महाराजा को तो पैसा चाहिए, तो राजे महाराजा में लुई चौदहवां से राजी हो जाते हैं और कोलबर्ट को इजाज़त देते हैं किसकी, कंपनी की स्थापना करने की। तो उस कंपनी का नाम क्या होता है दोस्तों, कंपनी का नाम होता है the company and oriental. The company and oriental इस कंपनी का नाम रखा जाता है। और इस कंपनी की स्थापना कब होती है, सोलह सौ चौंसठ में। तो दोस्तों ये एक बैकग्राउंड है फ्रांसीसी कंपनी की, जो आपने एक कहानी बनाकर जैसे मैंने आपको बताया है ऐसे ही याद रखनी है, क्योंकि इसी आसान शब्दों में दोस्तों आपको कहीं नहीं मिलेगा। क्या घटना होती है एक बार रिवीजन कर लेते हैं। जिस समय भारत में औरंगजेब का शासन था उस समय फ्रांसीसियों का भारत में आगमन हुआ, और फ्रांस में किसका शासन था, लुई चौदहवें का। उसका मंत्री कोलबर्ट जो है राजा को सलाह देता है कि ये कंपनी बनाए जो हमारे लिए व्यापार करेगी भारत से और हम जो है साधन संपूर्ण बनेंगे। तो कंपनी का नाम रखा जाता है द कंपनी एंड ओरिएंटल और कंपनी की स्थापना कब होती है? सोलह में। तो दोस्तों इसको नोट कर लीजिएगा, आप वीडियो को पॉज करके और इसको याद कर लीजिएगा, ठीक है दोस्तों। तो हम आगे बढ़ेंगे अब इसके दूसरे स्टेप में। दूसरे स्टेप में क्या होता है दोस्तों, अब कंपनी की स्थापना हो जाती है तो कंपनी भारत की ओर बढ़ती है, कहाँ से? यूरोप से। किसको? ये हमारा जो क्या है यहाँ पर दक्षिणी अफ्रीका है और यहाँ पर हमारा भारत है। तो कंपनी भारत से यूरोप की ओर बढ़ती, अपने एशिया की ओर बढ़ती है, यानी कि भारत देश की ओर। तो क्या होता है दोस्तों, सोलह सौ सोलह सौ साठ में ये भारत पहुँच जाते हैं, ठीक है। भारत पहुँचने पर क्या होता है, सोलह सौ अड़सठ में ही अगले वर्ष ये सबसे पहली फैक्ट्री अपनी कहाँ लगाते हैं, सूरत में। सूरत जो हमारा गुजरात में पड़ता है, आप सभी को पता है, ठीक है, गुजरात में पड़ता है। सूरत में सबसे पहली फैक्ट्री लगाते हैं, पहली फैक्ट्री। तो ये एक महत्वपूर्ण तथ्य है कि पुर्त अपने अंग्रेजों ने, सॉरी फ्रांसीसियों ने अपनी सबसे पहली फैक्ट्री कहाँ स्थापित की, सूरत में, यानी कि गुजरात में। कब की? सोलह सौ अड़सठ में, ठीक है दोस्तों। तो अब क्या होता है दोस्तों, सूरत में, सूरत जो है हमारा यहाँ पड़ता है गुजरात, ठीक है। अब गुजरात में पहले से ही कौन है यहाँ पर, अंग्रेज, या सॉरी हाँ अंग्रेज, अंग्रेज हैं, डच हैं, डैनिश हैं, ठीक है, पुर्तगाली हैं। तो दोस्तों ये कंपनियां भी यहाँ पर सूरत में है और यहाँ पर ऊपर से क्या जाते हैं यहाँ पर फ्रांसीसी। अब दोस्तों कारण क्या होता है, आपको दिमाग में क्वेश्चन बनना चाहिए कि अभी मैं आपको क्यों बता रहा हूँ दोस्तों। यहाँ पर अब यहाँ पर जो क्या है दोस्तों, मार्केट में बहुत सारे कंपटीशन वगैरह करने वाली कंपनियां आ चुकी हैं। तो दोस्तों जब यहाँ पर पुर्तगाली पहुँचते हैं, नई नई फैक्ट्री थी, नए नए बंदे थे, और ये दोस्तों सरकारी कंपनी थी, कौन सी, ये जो हमारी फ्रांसीसी कंपनी। तो जब नए नए बंदे आते हैं तो उनको ज़्यादा मुनाफा नहीं होता, तो ये सोचते हैं क्यों ना हम एक ऐसी जगह और देखें जहाँ पर कंपटीशन थोड़ा कम हो और हमें बहुत ज़्यादा मुनाफा मिले। तो क्या होता है दोस्तों, अगले ही वर्ष ये यहाँ से क्या कर लेते हैं, आगे बढ़ने लग जाते हैं, दक्षिण की ओर पहुँच जाते हैं हमारे मसूलीपट्टनम में। मसूलीपट्टनम में पहुँचते हैं सोलह सौ उनहत्तर में, ठीक है। मसूलीपट्टनम जिसको हम मछलीपट्टनम के नाम से भी जानते हैं। मसूलीपट्टनम का बहुत ही एक अनोखा इतिहास रहा है, हर कंपनी ने यहाँ पर अपनी फैक्ट्री लगाई है। मसूलीपट्टनम में पहुँच जाते हैं और अपनी दूसरी फैक्ट्री की स्थापना यहाँ पर कर लेते हैं। कौन? पुर्तगाली। देखिए दोस्तों पुर्तगाली, सॉरी दोस्तों पुर्तगाली नहीं, बार बार मन में ख्याल आ रहा है मेरे, सॉरी। यहाँ पर जो है फ्रांसीसी सबसे पहले गुजरात में आ चुके हैं और अब सोलह सौ उनहत्तर में ये जो है अपनी फैक्ट्री स्थापित कर लेते हैं मसूलीपट्टनम में, ठीक है दोस्तों। मसूलीपट्टनम में फैक्ट्री स्थापित करने के बाद इनके पास थोड़ी बहुत ही धन संपत्ति आ जाती है। जब आपके पास बिजनेस आप कोई कर रहे हो, धन संपत्ति आ जाती है, तो आप क्या सोचते हैं, मैं और आगे बढ़ूँ। ऐसे ही कंपनी ने और आगे जाने का सोचा। इसने क्या सोचा, इन्होंने क्या किया दोस्तों, सोलह सौ सोलह सौ तिहत्तर में इन्होंने चंद्रनगर, चंद्रनगर बस्ती की बस्ती की स्थापना कर दी, ठीक है।
जो चंद्रनगर में अपनी बस्तियों की स्थापना करते हैं सोलह में। अब ये गुजरात में, ठीक है, अपने मसूलीपट्टनम में और बांग्लादेश के नज़दीक आ चुके हैं। कौन? ब्रिटिशर्स। यहाँ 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 इनका शासन स्थापित हो जाता है। तो इनके पास जब तीन राज्यों से, यानी कि तीन जगह से इनके पास माल पत्ता आएगा तो और पैसा आएगा, तो और आगे बढ़ने की सोचेंगे। तो आगे क्या सोचते हैं दोस्तों, सोलह सौ ये बंदे अब क्या करेंगे, सोलह सौ चौहत्तर में क्या करेंगे ये बंदे पौंडीचेरी, पौंडीचेरी नामक शहर की स्थापना करेंगे, जो हमारा दक्षिण भारत में पड़ता है। और इसकी स्थापना कौन करता है? Frank, Frank Martin, Frank Martin नामक एक व्यक्ति इसकी स्थापना करता है जो कंपनी की तरफ से आता है। तो पांडिचेरी नामक शहर की स्थापना किसने करी? सोलह सौ चौहत्तर में। किसने करी? फ्रैंक मार्टिन ने। और किसके द्वारा की गई? ये हमारे फ्रांसीसियों के द्वारा की गई। और यहाँ ये कब तक बने रहे? ये दोस्तों यहाँ पर उन्नीस सौ चौरानवे तक बने रहे, यानी कि 1954 तक यहाँ पर बने रहे। और 1947 में हमारा देश आज़ाद हुआ था। तो दोस्तों आज़ादी के बाद भी यहाँ पर बने रहे, इसलिए हमारे लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट तथ्य हो जाता है। वैसे जो बातें मैं आपको बता रहा हूँ ये सभी बातें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हम यहाँ पर उन सभी बातों को ज़्यादा डिस्कस करेंगे जो हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों ये सभी तथ्य हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है। सबसे पहले भारत में उन्नीस सौ साठ में पहुँचते हैं और उन्नीस सौ अड़सठ में सूरत में अपनी पहली फैक्ट्री स्थापित करते हैं और उन्नीस सौ उनहत्तर में मसूलीपट्टनम में और सोलह सौ तिहत्तर में ही क्या होता है, ये चंद्रनगर बस्ती की स्थापना करते हैं और सोलह सौ चौहत्तर में पांडिचेरी की स्थापना करते हैं फ्रैंक मार्टिन जी। तो दोस्तों यहाँ तक हमें अपने समझ लिया है, इसको रिवीजन करिए, पॉज करके वीडियो को नोट कीजिए इन सब बातों को। नहीं भी करना है तो दोस्तों इन चीज़ों को समझिए, रट्टा मत मारिए। तो दोस्तों क्या हो जाता है, इससे आगे हम पढ़ते हैं इसके तीसरे चरण में क्या होता है। इसी दौरान दोस्तों क्या हो रहा है भारत में, जब ये फैक्ट्रियों की स्थापना हो रही है तो इतिहास में जब दोस्तों एक जगह एक महत्वपूर्ण घटना होती है ना, तो दूसरी जगह भी कुछ ना कुछ चल रहा है। लेकिन हम क्या करें, यहाँ पर फ्रांस के बारे में पढ़ रहे हैं। तो दोस्तों जैसे ही अब इनकी फैक्ट्री यहाँ पर मसूलीपट्टनम में, ठीक है, और पौंडीचेरी नामक शहर की स्थापना कर लेते हैं, गुजरात में आ चुके हैं, चंद्रनगर बस्ती की स्थापना कर चुके हैं, कोंकण कन्नड़ मालाबार, ठीक है, कोंकण कन्नड़ मालाबार, ठीक है, ये मैंने आपको जियोग्राफी में पढ़ा रखा है सब कुछ। जिन्होंने नहीं देखी है हमारी जियोग्राफी से संबंधित वीडियो, हमारे चैनल पर जाएं, जरूर देखें, आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेंगी। तो क्या होता है दोस्तों, यहाँ पर भी इनका जो है थोड़ा बहुत व्यापार चल रहा है, हल्की फुल्की फैक्ट्रियाँ यहाँ पर भी बन रही हैं। कहाँ पर? कोंकण कन्नड़ मालाबार के अन्य क्षेत्रों में, क्योंकि उनके पास पैसा आ रहा है, आगे बढ़ने की सोच रहे हैं। तो दोस्तों क्या होता है, इसके बाद सोलह सौ चौहत्तर में जब ये चंद्रनगर बस्ती की, इसकी सॉरी अपना पांडिचेरी की स्थापना कर लेते हैं, ठीक है, तो एक महत्वपूर्ण घटना होती है हमारे सतारह सौ बयालीस में। सतारह सौ बयालीस में क्या होता है दोस्तों, सतारह सौ बयालीस में कंपनी की तरफ से एक व्यक्ति आता है डुप्ले।
डुप्ले नामक एक व्यक्ति आता है जो कंपनी की ओर से इसका गवर्नर जनरल होता है। कौन? सतारह सौ बयालीस में डुप्ले। तो दोस्तों डुप्ले का एक ऐसा व्यक्ति था जिसने कंपनी की वास्तविक सत्ता यहाँ पर स्थापित की, क्योंकि दोस्तों डुप्ले बहुत चतुर व चालाक था। इसने कंपनी की साम्राज्यवाद नीति के ऊपर बहुत ज़्यादा ध्यान दिया, यानी कि कंपनी के फैलाव की तरफ बहुत ज़्यादा ध्यान दिया ताकि हमारी कंपनी भारत में और ज़्यादा बढ़े, आगे बढ़े, हम और ज़्यादा यानी कि पैसा कमाएं, शोषण करें भारतीयों को एक तरह से, ठीक है। इस तरह से लगा सकते हैं आपके डुप्ले ने भारत के में कंपनी की सत्ता स्थापित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। यहाँ पर अब हम कर्नाटक के युद्ध की ओर बढ़ रहे हैं, जिसने नहीं भी पहले सुना कर्नाटक युद्ध के बारे में, अभी हम समझने वाले हैं। तो कर्नाटक के युद्ध में डुप्ले का बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण जो है स्थान रहता है, यानी कि भूमिका रहती है। तो दोस्तों हम कर्नाटक के युद्ध के बारे में डिस्कस करेंगे। कर्नाटक युद्ध क्यों हुए, कब हुए, किसके बीच हुए, क्या क्या कारण है, किन चीज़ों को लेकर संधि हुई, यही हमारे एग्जाम में ज़्यादातर क्वेश्चन पूछा जाता है जो आपके स्टेट के एग्जाम होते हैं, सेंट्रल लेवल के एग्जाम होते हैं। तो दोस्तों क्या होता है, जब सतारह सौ बयालीस में डुप्ले यहाँ पर पहुँच जाता है तो उसके कुछ समय बाद यानी कि कर्नाटक, तो ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है जो भी हमने शुरू किया कर्नाटक का के युद्ध, तो उसके बाद कर्नाटक के युद्ध शुरू हो जाते हैं, क्योंकि दोस्तों डुप्ले चतुर चालाक था, ये भी जो है अंग्रेजों की तरह यहाँ पर अपनी सत्ता स्थापित पूरी तरह से करना चाहता था। तो क्या होता है दोस्तों, सबसे पहले हमें नोट करना है कि कर्नाटक के युद्ध कब हुए। कर्नाटक का सबसे पहला युद्ध जो होता है हमारा सतारह सौ, ये अपना सतारह सौ अड़तालीस से लेकर तो सतारह सौ उनंजा तक, ठीक है, सतारह सौ अड़तालीस से लेकर सतारह सौ उनंजा तक हमारा कर्नाटक का सबसे पहला युद्ध होता है। थोड़ी दोस्तों सतारह सौ छियालीस में शुरू हुआ था शायद लगिए, तो दोस्तों सतारह सौ छियालीस में ही हुआ था। हाँ, तो दोस्तों दूसरा युद्ध जो होता है हमारा सतारह सौ उनंजा से लेके और सतारह सौ चौरंजा तक, ये सतारह सौ अड़तालीस तक हुआ था दोस्तों हमारा जो पहला कर्नाटक युद्ध था शायद, ठीक है, सतारह सौ अड़तालीस तक हुआ था। तो दूसरा हमारा सतारह सौ उनंजा से लेके सतारह सौ चौरंजा तक, ठीक है दोस्तों। इसके बाद ही हमारा तीसरा युद्ध होता है सतारह सौ छप्पन से लेके और सतारह सौ तिरसठ तक। तो देखिए हमारे प्रथम कर्नाटक कब हुआ, तो सतारह सौ छियालीस से लेकर सतारह सौ अड़तालीस तक, दूसरा सतारह सौ उनंजा से लेकर सतारह सौ चौरंजा तक, और तीसरा हमारा सतारह सौ छप्पन से लेकर सतारह सौ तिरसठ तक, जिसको हम सप्तवर्षीय युद्ध के भी नाम से जानते हैं। अकेले अकेले को डिस्कस करेंगे, कोई ज़्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, ना ही कोई ज़्यादा मुश्किल काम है। दोस्तों अगर आपने एग्जाम क्लियर करना है ना तो दोस्तों ये कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं है, आप इसको पढ़िए, इसकी रिविज़न कीजिए चार पाँच दिन, आपके लिए आसानी से ये चीज़ें याद हो जाएंगी, ठीक है, कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं है दोस्तों। अब क्या होगा दोस्तों, हम देखिए आपको कैसे याद करवाएंगे। सतारह सौ छियालीस और सतारह सौ अड़तालीस के बीच में एक युद्ध होता है, कर्नाटक का प्रथम युद्ध। किस किस के बीच होता है? एक तरफ होते हैं हमारे अंग्रेज और एक तरफ होते हैं हमारे ब्रिट, ये फ्रांसीसी, ठीक है, एक तरफ होते, एक तरफ हो गए हमारे अंग्रेज और एक तरफ हो गए फ्रांसीसी। तो दोस्तों इस युद्ध को लेकर एक संधि होती है जिसको हम जानते हैं एक्सला शापेल, एक्सला शापेल की संधि। दोस्तों ये हमारा महत्वपूर्ण तथ्य है। अब मैं इसको आपको पहले युद्ध को डिस्कस करने वाला हूँ, इसके पीछे का बैकग्राउंड समझाने वाला हूँ। वैसे वहाँ से ज़्यादा क्वेश्चन नहीं बनते हैं, लेकिन फिर भी आपके मन में एक मैं पिक्चर क्रिएट कर देता हूँ कि प्रथम कर्नाटक युद्ध क्यों हुआ, इसके पीछे का बैकग्राउंड क्या रहा। तो क्या होता है दोस्तों, सतारह सौ छियालीस और अड़तालीस के बीच में यूरोप में एक जगह है ऑस्ट्रिया, ऑस्ट्रिया जगह है। तो दोस्तों यहाँ के राजा की मृत्यु हो जाती है। तो यहाँ के राजा की मृत्यु हो जाती है। अब एक यहाँ रानी यहाँ पर जो है उत्तराधिकार के लिए चुनी जाती है। अब एक तरफ होते हैं अंग्रेज और एक तरफ होते हैं हमारे कौन, फ्रांसीसी। अब फ्रा-, अंग्रेज तो कहते हैं भाई इस रानी को जो है महारानी बनाना चाहिए, यानी कि उत्तराधिकार राज्य का आगे इसे बनाना चाहिए राजा की मृत्यु के बाद। और एक तरफ होते हैं हमारे फ्रांसीसी। फ्रांसीसी कहते हैं भाई ऐसा नहीं बनना चाहिए, ये रानी जो है नहीं बननी चाहिए, और अंग्रेज कहते हैं ये बनने चाहिए, ठीक है, ऑस्ट्रिया का उत्तराधिकारी जो यहाँ की रानी होती है। अब उसके बाद क्या होता है दोस्तों, उसके बाद जब ये दोनों आपस में नहीं मानेंगे तो क्या होगा, युद्ध होगा दोस्तों। अब इन दोनों में यहाँ पर युद्ध चलेगा। और क्या है दोस्तों, इसी दौरान इसके बैकग्राउंड में क्या चल रहा है, मैंने आपको बताया कि इतिहास एक जगह चलता रहता है तो दूसरी जगह भी महत्वपूर्ण घटना होती रहती है। दोस्तों हमारा एक अमेरिका है यहाँ पर, यहाँ पर हमारा ये अपना यूरोप हो गया, ठीक है, और यहाँ पर दक्षिणी अमेरिका अफ्रीका हो गया, यहाँ पर भारत हो गया। तो दोस्तों मैंने आपको बताया कि जैसे वास्को डी गामा ने अपने एशिया की खोज की थी, एक भारत एक नाम की जगह पर इनके लिए खोज थी, तो इन्होंने जो है कोलंबस ने अमेरिका की खोज भी कर ली थी, यानी कि यूरोपीय हमारे अमेरिका में भी हैं, ठीक है, और यहाँ पर अपना दक्षिण अफ्रीका में भी हैं और भारत में भी हैं। और यहाँ पर अब अमेरिका में यहाँ पर ये अंग्रेज भी हैं और फ्रांसीसी भी हैं। इसी तरह यहाँ के में इनका उपनिवेश अफ्रीका भी है अंग्रेज़ों का और फ्रांसीसी भी है। इसी तरह भारत में भी अंग्रेज हैं और फ्रांसीसी हैं। अब ऑस्ट्रिया में जब यूरोप में यहाँ इनको इस बात को लेकर इन, इनके बीच में युद्ध चलेगा तो दोस्तों युद्ध का प्रभाव अमेरिका में भी पड़ेगा, अफ्रीका में भी पड़ेगा और भारत में भी पड़ने वाला है। तो दोस्तों जब इनकी यहाँ लड़ाई पड़ेगी ना, तो अफ्रीका में भी, यहाँ में भी, यहाँ में भी, तीनों जगह इनकी लड़ाई पड़ेगी। तो इसी कारण यहाँ युद्ध होता है कहाँ पर, भारत में ऑस्ट्रिया के उत्तराधिकार को लेकर इनका यहाँ पर युद्ध चलने लग जाता है। तो युद्ध के बाद क्या होता है दोस्तों, सबसे पहले ये कर्नाटक में अपने यहाँ पर इनका कर्नाटक में हिसाब किताब चल रहा है युद्ध लेकर, युद्ध को लेकर। जो शुरू शुरू में क्या घटना होती है प्रथम कर्नाटक युद्ध में, तो कर्नाटक में ये एक जगह है कर्नाटक दोस्तों, आप सभी को पता है। तो यहाँ पर क्या होते हैं, सबसे पहले अंग्रेज जो फ्रांसीसी होते हैं कहते हैं चलो यहाँ पर हम कोई भी लड़ाई दंगा नहीं करेंगे, चाहे महाराष्ट्रिया में कुछ भी चल रहा है। लेकिन मन में क्या है, मन में साम्राज्यवाद की नीति है कि मेरा देश आगे बढ़े, ब्रिटिशर कहते हैं, उधर फ्रांसीसी कहते हैं हम आगे बढ़े। तो यहाँ के राजा होते हैं उस टाइम कहाँ पर, कर्नाटक के अनुवरुद्दीन, अनमरुद्दीन यहाँ के राजा होते हैं। तो राजा को ब्रिटिश और अंग्रेज फ्रांसीसी दोनों कहते हैं दो आप टेंशन मत लीजिए, हम यहाँ पर कोई भी युद्ध नहीं करने वाले हैं, ऑस्ट्रिया में चाहे जो मर्जी चल रहा हो। क्योंकि दोस्तों इसी दौरान ऑस्ट्रेलिया में भी युद्ध हो रहा है इसी इसी बात को लेकर, और अफ्रीका में भी। क्यों हो रहा है? क्योंकि यहाँ पर भी उनका उपनिवेश है। तो अनवरुद्दीन जी को ये दोनों आश्वासन देते हैं कि राजा जी हम यहाँ पर कोई भी युद्ध नहीं करने वाले हैं। तो दोस्तों धोखे से उन्नीस सौ पैंतालीस में 1945 में जो ब्रिटिशर हैं, हमारे अंग्रेज हैं, वो किस पर ये हमला कर देते हैं? फ्रांस पर। फ्रांस पर जब ये हमला करेंगे तो फ्रांस जवाबी कार्रवाई में भी इनका जवाब देगा। तो जवाब देगा यानी कि फ्रांस की, यानी कि अंग्रेज़ों की तरफ से कौन है? अंग्रेज हैं, और फ्रांस की तरफ से डुप्ले हैं। डुप्ले मैंने आपको बताया था कि चतुर चालाक बंदा था। तो डुप्ले इनके साथ युद्ध करता है और इनसे एक मद्रास नामक जगह ले लेता है। तो मद्रास नामक जगह लेने के बाद तो जो अनुवृद्धि जी जो हमारे अनुवृद्धि दिन है, ये इनके किसके पास जाते हैं? ये जाते हैं फ्रांस के पास। फ्रांस के पास जाने के बाद कहते हैं कि आप मुझे मद्रास दे दीजिए, लेकिन ये मद्रास देने से मना कर देते हैं और फ्रांस जो है अनुवृद्धि जी को हरा देता है। तो दोस्तों हरा देता है जब यहाँ पर, तो दोस्तों उसी दौरान ऑस्ट्रिया का जो हमारा ये यहाँ पर इनका चल रहा था उत्तराधिकार को लेकर, ये यहाँ पर समझौता हो जाता है। और जब यहाँ पर समझौता हो जाता है तो दोस्तों भारत में भी इनका युद्ध खत्म हो जाएगा। अब एक संधि होती है एक्सला शापेल की संधि। तो दोस्तों अब आपके मन में एक प्रश्न हो रहा होगा, मैंने ये सब कहानी आपको क्यों पढ़ाई, क्यों पढ़ाई मैंने? तो दोस्तों यहाँ से मैंने मेरे आपको एक महत्वपूर्ण बात बताऊंगा कि अनुवृद्धन जी को फ्रांस हरा देता है, लेकिन जो युद्ध खत्म होने के बाद जो मद्रास था वो वापस अंग्रेजों को दे दिया जाता है, जो फ्रांसीसियों ने ले लिया था, डुप्ले ने ले लिया था। तो दोस्तों इससे एक महत्वपूर्ण घटना ये होती है कि अनुवृद्धन जी की हार के बाद अंग्रेजों को और फ्रांसीसियों को पता चल जाता है कि भारत के राजा बहुत कमज़ोर है, हमारे लिए कुछ भी नहीं है। यहाँ पर से अब ये भारत के राजाओं का पतन करना शुरू कर देंगे, क्योंकि एक महान शक्तियाँ थी यूरोपियाँ, इनके पास नौ सेना थी, अच्छे थे अस्त्र शस्त्र से। हमारी भारतीय सेना उस समय इतनी अच्छी नहीं थी, शायद हमारी भारतीय सेना उस समय बहुत ज़्यादा अच्छी होती तो आज यूरोपियों का भारत में इतना सब ये सब कुछ नहीं होता। तो इससे अंग्रेज़ों को और फ्रांसीसी को पता चल जाता है कि भारत के जो राजा हैं वो बहुत कमज़ोर है, उनकी सेना कमज़ोर है, हम उनको आसानी से हरा सकते हैं। तो दोस्तों इसमें सिर्फ आपको यही याद रखना है कि एक्सला शापेल की संधि होती है प्रथम कर्नाटक युद्ध के में, ये पंद्रह सौ सतारह सौ छियालीस से सतारह सौ अड़तालीस के बीच चलता है और एक तरफ अंग्रेज और एक तरफ फ्रांसीसी होते हैं। ये जो बैकग्राउंड है आपको सिर्फ कहानी के जैसे मैंने आपको समझाई है, ऐसी एक कहानी बनाकर समझनी है। तो चलिए दोस्तों हमारा प्रथम कर्नाटक युद्ध होता है ख़त्म। तो इसके बाद क्या होता है दोस्तों, दूसरा युद्ध होता है। क्योंकि दोस्तों ये युद्ध क्यों रहे हैं, क्योंकि दोस्तों आपने एक बात सुनी होगी कि एक मयान में दो तलवारें नहीं रह सकती। तो इसी कारण फ्रांसीसियों और अंग्रेजों के बीच अपनी अपनी सत्ता भारत में स्थापित करने के लिए युद्ध चल रहे हैं। किसके बीच? फ्रांसीसियों और अंग्रेजों के बीच। तो दोस्तों अंत में लेकिन इसे में जीतेंगे कौन? ब्रिटिशर्स और फ्रांसीसियों की हार होगी, वो हम पढ़ने वाले हैं। तो दोस्तों अब हम आ जाते हैं दूसरे कर्नाटक युद्ध पर। दूसरे कर्नाटक युद्ध में क्या होता है, सबसे पहले हमने क्या रखना है, ये कब से कब हुआ, ये सतारह सौ उनचास से लेकर सतारह सौ चौरंजा तक होता है। तो इसमें क्या होता है दोस्तों, एक तरफ होता है भारत में हैदराबाद और एक तरफ होता है हमारा क्या, कर्नाटक। तो कर्नाटक और हैदराबाद में क्या होता है दोस्तों, ये कर, ये हमारा हैदराबाद हो गया और ये कर्नाटक हो गया। इनके जो राजा है इनकी मृत्यु वगैरह हो जाती है, फिर आगे इनके बेटे होते हैं, तो इनके बेटे होते हैं दो दो, जो उनके आगे हम कहते हैं कि मैं उत्तराधिकार बनूंगा। मान लो ए ये बी हो गया, ए यहाँ पर बी हो गया, बी कहता है यहाँ पर मैं बनूंगा, ए कहता है यहाँ पर मैं बनूंगा। कर्नाटक में भी हैदराबाद में भी। तो ए का पक्ष लेते हैं हमारे फ्रांसीसी और बी का पक्ष लेते हैं हमारे अंग्रेज। ऐसी तरह यहाँ पे फ्रांसीसी एक तरफ आ जाते हैं हमारे अंग्रेज। अब जब एक तरफ अंग्रेज हैं एक तरफ फ्रांसीसी हैं, जैसे दो बंदों की लड़ाई पड़ गई, ठीक है, दो बंदों की लड़ाई पड़ जाती है तो एक तरफ हो जाते हैं फ्रांसीसी और एक तरफ हो जाते हैं ब्रिटेन। तो इसी तरह भारत में यहाँ पर हमारा हैदराबाद और कर्नाटक में चल रहा है, क्योंकि फूट डालो राजघरों की नीति यहाँ पर इनकी सफल हो रही है। देखो बात तो कर्नाटक और हैदराबाद की है, लेकिन बाहर के बंदे उसमें हिस्सा ले रहे हैं, इन दोनों को यहाँ पर लड़वाएंगे और अपने राज्य की स्थापना करेंगे, इनको खरीदेंगे, इनको लालच देंगे तरह तरह के। ऐसी ऐसी ही भारत में इन्होंने अपनी सत्ता स्थापित की। जब आगे हम पढ़ेंगे हड़प की नीति आई है इनकी, ठीक है, और सहायक संधि की नीतियाँ, चलो हम आगे के डिस्कस करेंगे, लेकिन फिर हार हम फ्रांसीसी के बारे में पढ़ रहे हैं। तो दोस्तों हैदराबाद और कर्नाटक को लेकर इनके यहाँ पर बीच में युद्ध वगैरह चल जाते हैं। तो दोस्तों ये इसके बाद इस इसके पीछे क्या होता है, जब ये ख़त्म सारी चीज़ें होती हैं, उत्तराधिकार के सारा निमट जाती है, तो उसके बाद एक संधि आती है। तो एक संधि होती है जिस संधि को हमने नाम दिया है पांडिचेरी की संधि, पांडिचेरी की संधि। तो दूसरे कर्नाटक युद्ध कब से कब हुआ, सतारह सौ उनचास से सतारह सौ चौरानवे के बीच, किस किस के, अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के बीच। और किस संधि के द्वारा जो है ये युद्ध समाप्त होता है, तो वो संधि थी हमारी दोस्तों, ये संधि थी हमारी पांडिचेरी की संधि। ठीक है दोस्तों, इतनी बातें हमने यहाँ पर याद रखनी है कि दूसरा कर्नाटक युद्ध कब से कब हुआ, सतारह सौ उनचास से सतारह सौ चौरानवे अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के बीच, और किस संधि के दौरान इस युद्ध की समाप्ति होती है, तो पांडिचेरी संधि के जो बाद इस युद्ध की समाप्ति होती है। तो तीसरा हमारा युद्ध है दोस्तों, वो है हमारा कर्नाटक। कब से कब चला, सतारह सौ छप्पन से लेकर सतारह सौ तिरसठ तक, सतारह सौ तिरसठ तक चला दोस्तों। और इस युद्ध को हम किसके नाम से जानते हैं, सप्तवर्षीय युद्ध, सप्तवर्षीय युद्ध। तो दोस्तों क्वेश्चन बन सकता है कि सप्तवर्षीय युद्ध किससे संबंधित है, तो कर्नाटक से संबंधित है। ये कब से कब हुआ, सतारह सौ छप्पन से लेकर सतारह सौ तिरसठ तक। किस किस के बीच हुआ, अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के बीच हुआ। तो दोस्तों क्या होता है इस युद्ध में, इस युद्ध के हमारा अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के बीच हुआ। तो इस युद्ध में जब ये युद्ध होता है तो इस युद्ध में भी किसकी जो है संधि की जाती है, तो इस युद्ध में संधि की जाती है हमारी ऑस्ट्रिया की संधि, सॉरी दोस्तों पेरिस की संधि, पेरिस की संधि पेरिस की संधि जो है यहाँ पर की जाती है और पेरिस की संधि हो जाने के बाद इस युद्ध की समाप्ति हो जाती है दोस्तों। तो दोस्तों ये कर्नाटक युद्ध तो हमारा तीसरा है, सप्तवर्षीय युद्ध है, सतारह सौ छप्पन से सतारह सौ तिरसठ तक लगा और पेरिस की संधि से इसकी युद्ध की समाप्ति हो जाती है। तो दोस्तों ये युद्ध है ना दोस्तों हमारा जो पहला और तीसरा, ये युद्ध जो है हमारे पहला और तीसरा, एक महत्वपूर्ण बात है मैं आपको बता देता हूँ। पहला और तीसरा युद्ध जो है हमारा, ये हमारा कहाँ से संबंधित है? ये हमारा यूरोप से संबंधित है, क्योंकि यूरोप में लड़ाई चल रही है और भारत में भी युद्ध छिड़ रहे हैं। लेकिन जो हमारा दूसरा है हैदराबाद और कर्नाटक को लेकर, इसका संबंध सीधे तौर पर भारत से रहा है, जो मैंने आपको अभी बताया। तो दोस्तों क्वेश्चन बन सकता है कि कर्नाटक के तीनों युद्ध में से कौन से युद्ध का भारत से संबंध रहा है, कौन सा युद्ध भारत की सत्ता को लेकर हुआ था? तो वो तो हमारा दूसरा कब हुआ, सतारह सौ उनचास से सतारह सौ चौवन तक, और पांडिचेरी को लेकर इस युद्ध की जो है समाप्ति होती है। तो दोस्तों ये सब बातें मैंने आपको बताई हैं, डिस्कशन कर लीजिएगा, एक क्विक रिवीजन ले लेते हैं हम। तो दोस्तों हमारे भारत में सोलह सौ चौंसठ में ये कंपनी आती है, सोलह सौ चौंसठ में इस कंपनी की स्थापना होती है, द कंपनी एंड ओरिएंटल इसका नाम था। तो दोस्तों उस समय भारत में किसका शासन था? अंग्रेज औरंगजेब का, और फ्रांस में किसका था? लुई चौदहवां। तो लुई चौदहवां उस समय भारत जो है यहाँ का फ्रांस का शासक था। तो दोस्तों सोलह सौ साठ में भारत में पहुँचते हैं, भारत में पहुँचते हैं और सोलह सौ अड़सठ में ही यह कहाँ पर फैक्ट्री स्थापित करते हैं अपनी सूरत में, सूरत में स्थापित करते हैं। और सोलह सौ उनहत्तर में कहाँ पर करते हैं ये? मसूलीपट्टनम में। ठीक है दोस्तों, मसूलीपट्टनम में स्थापित करने के बाद इनके पास पैसा पूसा आ, आ गया। अब ये आगे जाएंगे, आगे जाएंगे ये सतारह सौ, सोलह सौ तिहत्तर में ही क्या करेंगे, ये अपनी चंद्रनगर बस्ती की स्थापना करेंगे। ये सब बातें मैंने आपको बताई है जो भी। और सोलह सौ चौहत्तर में ये पांडिचेरी, पांडिचेरी की स्थापना करेंगे। और कौन करेगा? फ्रैंक मार्टिन, फ्रैंक मार्टिन करेगा। और ये उन्नीस सौ चौरानवे तक यहाँ पर बने रहे भारत में। ठीक है, और इसके बाद इनके तीन युद्ध होते हैं जो मैंने आपको भी बताए हैं, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड। और जो हमारा सेकंड है उसका भारत से बहुत गहरा संबंध रहा है, क्योंकि भारत के हैदराबाद और कर्नाटक के उत्तराधिकार को ये युद्ध जो है चलता है। तो दोस्तों इसके बाद क्या होता है, जो एक महत्वपूर्ण कांड होता है जिसमें जो है हमारे इसकी यहाँ पर से पुर्तगालियों की हार हो जाएगी, पुर्तगालियों की यहाँ से वापसी हो जाती है। तो वो दोस्तों एक युद्ध जाना जाता है हमारा, जो है हमारा वांडीवाश का युद्ध। वांडीवाश का युद्ध होता है दोस्तों हमारा, ये होता है कब? ये होता है हमारा सतारह सौ साठ में। सतारह सौ साठ में दोस्तों वांडीवाश का युद्ध होता है। इसमें एक तरफ कौन होते हैं? अंग्रेज, और एक तरफ होते हैं हमारे फ्रांसीसी, यानी कि सप्तवर्षीय युद्ध के दौरान ही हमारा ये युद्ध चल रहा है। ठीक है दोस्तों, जो कर्नाटक का तीसरा युद्ध है सोलह सौ सतारह सौ छप्पन से लेकर सतारह सौ तिरसठ तक चला। तो इसी के बीच सतारह सौ साठ में एक वांडीवाश का युद्ध होता है, जिसमें एक तरफ अंग्रेज होते हैं, एक तरफ फ्रांस होते हैं, और यहाँ पर अंग्रेजों की जीत होती है दोस्तों। अंग्रेज जीत, अंग्रेज क्या है, जीत जाते हैं और फ्रांसीसी हार जाते हैं। यहाँ पर फ्रांसीसी हार जाते हैं और अंग्रेज जीत जाते हैं। तो दोस्तों अब अंग्रेज जीत जाते हैं तो अंग्रेजों की सत्ता और स्थापित हो जाती है। इसी दौरान क्या होता है दोस्तों, जब हम पढ़ेंगे सतारह सौ सतवंजा में एक युद्ध होता है, 1757 में एक युद्ध होता है जिसको हम प्लासी के युद्ध के नाम से जानते हैं। और प्लासी का युद्ध भी अंग्रेजों ने जीत लिया है और वांडीवाश का युद्ध भी अंग्रेजों ने जीत लिया है, तो इनकी सत्ता बढ़ रही है। तो दोस्तों जब हमारा वांडीवाश का युद्ध होता है ना दोस्तों, इसकी फ्रांसीसियों की बुरी तरह से हार होती है, यहाँ से इनका जो है दमन होना ना शुरू हो जाता है। इसका अच्छा युद्ध का एक कारण मैं बता देता हूँ क्यों हुआ था दोस्तों। जो हमारा डुप्ले था ना वो वापस बुला लिया जाता है सेकंड कर्नाटक युद्ध के बाद। और इस युद्ध में कौन लड़ता है उनकी तरफ से? डी लाली उनकी तरफ से लड़ता है, जो बहुत एक दूरदर्शी यानी कि जिसका दिमाग बहुत ज़्यादा काम करने वाला, चतुर चालाक नहीं था। तो कहीं ना कहीं उसका, उनकी फ्रांसीसियों की तरफ से डी लाली का लड़ने का कारण भी जो है उनकी हार का कारण रहा है, क्योंकि दोस्तों डुप्ले बहुत ज़्यादा चालाक से था और फर्स्ट और सेकंड में उसने बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका है, लेकिन थर्ड में डी लाली ने फ्रांसीसियों की तरफ से बहुत ज़्यादा अपना रिजल्ट नहीं दिया, तो इसलिए फ्रांसीसियों की हार हो जाती है और फ्रांसीसियों का इसके बाद से भारत में पतन होना शुरू हो जाता है और अंग्रेजों की सत्ता स्थापित हो जाती है। तो यहाँ से हमने क्या याद रखना है कि वांडीवाश का कभी हुआ सतारह सौ साठ में हुआ, किस किस के बीच हुआ? अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के बीच। इसमें क्या हुआ? अंग्रेजों की हार हो जाती, अंग्रेजों की जीत हो जाती है और फ्रांसीसियों की हार हो जाती है और फ्रांसीसियों का यहाँ से दमन होना शुरू हो जाता है। अब फ्रांसीसी भारत में एक कठपुतली के नाम के मात्र बन के रह जाते हैं और अंग्रेज यहाँ पर प्रमुख राजा बन जाते हैं। तो दोस्तों आज हमारे लिए जो भी बातें हैं ये बहुत महत्वपूर्ण है, आप नोट कीजिएगा इनको। दोस्तों बहुत सारे व्यक्ति जो हैं बुक भी खोलेंगे और उसको बंद भी कर देंगे, क्योंकि दोस्तों बुक में बहुत ज़्यादा मुश्किल है, ये जो है लिखा हुआ है बहुत कठिन भाषा है। तो दोस्तों हमारी वीडियो को आप देखिए, नोट्स बनाइए, आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। हमारा आज जो टॉपिक खत्म होता है यूरोपीय कंपनियों के आगमन से संबंधित। तो दोस्तों हमारे पॉलिटिकल और जियोग्राफी से हिस्ट्री का भी लेक्चर हमारे चल ही रहे हैं, तो लगातार हमारे चैनल पर आ रहे हैं। आप सारी जो है इनको लगातार देखिए, नोट्स बनाइए, अपने एग्जाम की अच्छी तरह प्रिपरेशन कीजिए और रिविज़न ज़्यादा से ज़्यादा कीजिए। हमारी वीडियो को लाइक शेयर कमेंट अपने दोस्तों के साथ कीजिए और यदि आपको कोई भी डाउट हो क्वेश्चन को लेकर तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो और हर हर रोज़ छः बजे के बाद मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हो। मैं आपके मैसेज का ज़रूर से रिप्लाई दूंगा। बहुत सारे दोस्तों ने मुझे फॉलो किया है और बहुत सारे दोस्त मेरे साथ बातचीत भी करते रहते हैं, तो उनका मैं बहुत जो है धन्यवाद करना चाहूँगा जो आपने मुझे इतना प्यार दिया है इंस्टाग्राम पे और हमारे चैनल पर। ठीक है दोस्तों, तो धन्यवाद, आपका समय शुभ रहे।